अगर स्त्री की कॉलक को साफ़ करना है तो स्त्री को फुल गर्म करो और इसके बाद डिस्प्रिन या पेनाडोल वाली गोली इसके ऊपर रगड़ो और फिर किसी कपड़े से साफ़ कर लो। रात को सोते वक्त तीन दफ़ा आयतुल कुर्सी पढ़ लिया करो, आप हर बला से महफूज हो जाओगे। गन्ने के रस में अदरक डालकर पीने से गर्मी का एहसास नहीं होगा। खीरा ज़्यादा खाने वाले को कभी सांस की बीमारी नहीं होगी। ब्लड प्रेशर बढ़ने लगे तो फ़ौरन अंजीर के दो दाने खा लो, ब्लड प्रेशर नॉर्मल हो जाएगा। रोज़ाना सुबह दही के साथ नाश्ता करने से खून की कमी दूर हो जाती है। सांवले रंग की ख़वातीन टूथपेस्ट के अंदर अंडे की सफ़ेदी मिलाकर चेहरे पर लगाएं, जिल्द नरम मुलायम और निखर जाएगी। जिस्म पर सरसों के तेल की मालिश करने से गैस की बीमारी ख़त्म हो जाती है। अदरक और लीमू का रस मिलाकर रोज़ाना पीने से वज़न में कमी आने लगती है। लीमू जिगर को साफ़ करने में मुफीद है। रात को जल्दी सो जाना और सुबह को जल्दी उठ जाना इंसान को हमेशा सेहतमंद और तंदुरुस्त रखता है। अगर पेशाब का कोई इन्फेक्शन हो जाए तो रोज़ाना फालसे का जूस पी लिया करो। जिनका पेट साफ ना रहता हो वो दूध के साथ सौंफ का इस्तेमाल किया करें। लौंग चबाने से बदन की सूजन कम हो जाएगी। जल्दी बूढ़ा नहीं होना चाहते हो तो हर खाने के अंदर पिसी हुई अदरक का इस्तेमाल किया करो। जिसको दमा की बीमारी हो जाए उसको चाहिए कि खाने में अजवाइन का इस्तेमाल किया करे। जिस्म में ताकत डालने के लिए दालों का इस्तेमाल ज़्यादा करें। रोज़ाना छः सात दाने बादाम खाकर कैंसर से महफूज रहा जा सकता है। आधे सर का दर्द दूर ना हो रहा हो तो लीमू के छिलके पीस लो, इसमें जैतून का तेल मिक्स करके सर की जिल्द पर अच्छी तरह मालिश करो, आधे सर का दर्द ख़त्म हो जाएगा। ज़्यादा नहाने वाला बंदा कभी बीमार नहीं होता। जिन लोगों को कब्ज़ का मसला हो वो सूखी रोटी खाने से परहेज़ करें और दाल का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें। मैदे की तेज़ाबियत का मसला हो तो दही का इस्तेमाल बग़ैर चीनी के रोज़ाना करें।
जिनको खाने के बाद खट्टी डकारें आती हों, बदहज़मी हो जाती हो और सीने में जलन रहती हो तो प्याज को काट कर इस पर लीमू निचोड़ कर दोपहर के खाने के साथ रोज़ाना खा लें, आपका हाजमा बेहतरीन हो जाएगा। आँखों में दर्द हो या नज़र कमज़ोर हो जाए तो मरीज़ को लंबा सजदा करवाओ। पट्ठों के दर्द और खिंचाव के लिए एक खाने का चम्मच बादाम का तेल गरम करके मुतासरा हिस्से की मालिश करें। चेहरे की झुर्रियों और छाइयों को दूर करने के लिए लीमू का रस कुछ देर के लिए चेहरे पर लगा दें। निहार मुँह दही खाने से यादाश्त बढ़ जाती है। निहार मुँह एक लहसुन पानी के साथ खा लेने से मैदे की गैस और तेज़ाबियत का मसला हल हो जाता है। मैदे की गर्मी से जान छुड़वानी है तो सौंफ वाला पानी पिया करो। बेसन बनाते वक्त इसमें थोड़ी सी सौंफ और अजवाइन शामिल कर ली जाए तो ना सिर्फ बदहज़मी का खौफ ख़त्म हो जाता है, बल्कि पकौड़े भी खुशबूदार बनते हैं। निहार मुँह कहवा में लीमू निचोड़ कर पी लें और ये दोपहर को भी इस्तेमाल करें, मोटापे में कमी आ जाएगी। गैस के मर्ज़ में मुब्तला अफराद चंद दिन सुबह निहार मुँह पाँच सात दाने कलौंजी के इस्तेमाल करें, नाक में सरसों का तेल लगाएं, अगले दिन फ़र्क खुद महसूस करेंगे। मोटापा ख़त्म करने के लिए गर्म पानी में शहद मिलाकर पीने से फ़ायदा होता है। बादाम के तेल का बालों पर रोज़ाना इस्तेमाल बालों को लंबा और सेहतमंद बनाता है। दही खाने से डिप्रेशन और ज़हनी दबाव से छुटकारा मिल जाता है। आवाज़ बैठ जाए या गला ख़राब हो जाए तो गुड़ वाले चावल खाएं, गला बहुत जल्द ठीक हो जाएगा। पेट में हर वक्त गैस रहती हो तो मेथी के बीज खा लिया करें। जौ की रोटी का इस्तेमाल नाश्ते में करें, इससे वज़न कम हो जाएगा। खीरा खाने से खून का जोश कम हो जाता है और पेशाब की जलन दूर हो जाती है। दिल की बीमारियों से बचना है तो सुबह शाम पैदल चलें। ज़्यादा नमक खाने से दिल कमज़ोर हो जाता है और पट्ठों में दर्द बैठ जाता है।
जिन लोगों को अक्सर कब्ज़ का मसला रहता हो वो बड़े गोश्त का इस्तेमाल ना करें। छोटी इलायची को मुंह में रखकर बबल की तरह चबाते रहने से आपका हाजमा ठीक रहेगा। अगर पेशाब रुक रुक के आता हो तो ज़्यादा से ज़्यादा गंडेरियाँ खाएं। सुबह खाली पेट फलों का रस पीने से गुर्दे दुरुस्त रहते हैं। सेब इंसानी जिल्द को खूबसूरत बनाता है और क़ुव्वत मुदाफ़ियत में इजाफ़ा करता है। दही और शहद चेहरे पर मास्क की तरह लगाने से झुर्रियों में कमी आती है। रात को सोते वक्त नीम गर्म दूध में एक चम्मच रोगन ज़ैतून डालकर पीने से कब्ज़ दूर हो जाती है। दूध के साथ कभी भी तुर्श चीज़ ना खाएं, ये सेहत के लिए नुकसानदेह है। खाना खाकर फ़ौरन सो जाने से कान बहरे हो जाते हैं। दूध गर्म करके इसमें थोड़ी सी सौंफ डालकर पीने से कमर दर्द से हमेशा के लिए छुटकारा मिल जाता है। आयरन की कमी दूर करने के लिए पालक और गोभी का इस्तेमाल किया करें। पानी पीने के बाद थोड़ी देर चला करें। बुढ़ापे में घुटनों में कभी भी दर्द और तकलीफ़ नहीं होगी। अदरक खाने से पट्ठों को ताकत मिलती है। खारिश वाली जगह पर प्याज का रस लगाने से खारिश से आराम आ जाता है। ज़ैतून का तेल जिस्म पर लगाने से जिस्म चालीस दिन तक शैतान से महफूज रहता है। तहकीक से ये साबित हुआ है कि जब इंसान मुस्कुराता है तो इससे आसाबी तनाव की शिद्दत कम हो जाती है और दिल पर दबाव में भी कमी आती है। अगर बावर्ची खाने के दरवाज़ों, खिड़कियों और सुराखों में लीमू का रस निचोड़ कर लगा दिया जाए तो चींटियाँ भाग जाएंगी। जिन लोगों के मुंह में अक्सर छाले हो जाते हैं वो खाने के बाद थोड़ा सा सौंफ मुंह में डाल लिया करें। मैदे के अल्सर के लिए एक अदद लौंग रोज़ाना सुबह चबाकर पानी के हमरा पी लेना बेहद मुफीद है। बढ़ते हुए वज़न को कम करना है तो दिन में तीन बार खीरा ज़रूर खाएं। जो लोग तेज़ी से रोटी खाते हैं इनमें दिल की बीमारियां पैदा हो जाती हैं।